नमस्कार मित्रों जै मातादी मित्रों आप शवी का हार्थिक स्वागत है मित्रों दैनिक राश्य फल की बात करनी जा रही है 30 जुलाई सुक्रवार के दिन दैनिक राश्य फल के बारे में गरह गोचर की इस्तिती के अनुशार कौन से बड़ी परिवर्तन आज आपकी दैनिक जीवन में देखने को मिल शकती है यहाँ जानकारी चंद राश्य पर आधारित आपको देनी जा रही है मित्रों आज का दिन किस त्रहश्य पलान करें ताकि दिन खाश बने जानने के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे चलियो शुरुवात करते हैं पंचांग से पंचांग की बात करें तो 30 जुलाई सुक्रवार का दिन रहेगा और स्रावन माह के क्रिश्न पक्स की सब्तमी तिथी रहेगी सुभा 5 बज कर 40 मिनट तक इसके उपरांत 8 मिनट तिथी आरम हो जाएगी रेवती नक्षचत रहेगा दो पहर 2 बज कर 2 मिनट तक इसके उपरांत 8 मिन नक्षचत आरम हो जाएगी ध्रेती योग रहेगा रात्री 8 बज कर 19 मिनट तक इसके उपरांत 6 नक्षचत आरम हो जाएगी सूरी रासी रहेगा करक रासी पर और चंद्र इस दिन मीन राशी में दो पहर के 2 बज कर 2 मिनट तक इसके उपरांत मैस राशी से गोचर करेंगी आज का अभिजित मुर्द का समय रहेगा दो पहर के 12 बज कर 7 मिनट से 12 बज कर 69 मिनट तक यहां समय नए कारी की सुर्वात बिल्कुल कर सकती है और राहुकाल का श्रम में रहेगा सुभा 10 बजकर 55 मिनट से 12 बजकर 33 मिनट तक यहाँ श्रमे निवेस करने से बचना चाहिए क्योंकि यहाँ श्रमे आशुप माना जाता है चलिए बात करते ही दैनिक राशिफल ब्रिशव राशिवाले जात तक आज का दीन बैस्तता में भी दीगा आज किसी काम को लेकर और सामनजश में रहेंगे अपने बैस्त कारिकरम के बावजू अपने पार्टनर के लिए समय निकाले और उनके साथ कुछ समय वैतीत करें ब्रिशव राशिवाले जात तक आज आप किसी पर संदे कर सकती है और आपका संदे सही निकलेगा ब्रिशव राशिवाले जात तक साजेदारों पर भी नजर रखें आज आपके साथ कुछ गलत हो सकता है ब्रिशव राशिवाले जात तक आज आप किसी घटना को लेकर अनजान भाई से गुजरेंगे इसलिए अधिकतर समय घर में ही विताएं ब्रिशव राशिवाले जात तक आज आपको सेहत से जुड़ी कुछ दिक्कत हो सकती है घुटनों का दर्द भी आज आपको सता सकता है योग और ध्यान को अपनाना जहिए जौकिम लेने से आज आपको बचना होगा और किसी की बातों में बिल्कुल ना आए शाथ ही वाहन शावधानी से चलाएं अगर जरुवत हो तो ही वाहन का प्रियोग करे अन्यथा बिल्कुल ना करे ब्रिशव राशिवाले जात तक बेफसाइक छेतर में प्रती फूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ शकता है और आज आपको कड़ी महनत से कारियों में शफलता रहेगी और धन लाव भी होगा लेकिन अनावस्य खर्ष अधिक होने से आर्थिक स्थिति कमजोर हो शकती है और नकरात्मग विचारों से दूर रहे अन्य था आज आप मुसिवत में पढ़ सकती है ब्रिशवरासी वाले जातक क्रोध पर नियंत्रन रखे एवंग वाणी पर सयम रखे ब्रिशवरासी वाले जातक पारिवारिक वातावरन उच्च रहेगा लेकिन ध्यान रहे कि आपकी बातों से किसी को ठेशनों पहुँचे और सेहत आज आपकी बढ़ियां रहे और मातारानी आपका कल्यान करे मित्रों अगर आप मातारानी का श्रीधा असिरवात प्राप्त करना जाती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे शाथ ही सच्चे मन्ज से कमेंट बॉक्स में जय लक्षमी मा जरूर लिख दे धन्यवाद